नमस्कार, HDV News देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। इस वक्त की बड़ी खबर, Arvind kejriwal और संजय सिंह को बड़ा झटका लगाया। जी हां, PM मोदी डिग्री मामले में यह बड़ा झटका लगाया। आपको बता दें इस वक्त की बड़ी खबर, दरअसल गुजरात हाई कोर्ट ने delhi के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal और साथ ही साथ उन्हीं की पार्टी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद संजय सिंह की अगर बात की जाए तो उनकी याचिका को खारिज कर दिया है। जी हां, इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग आ रही है गुजरात से, जिसमें प्रधानमंत्री narendra modi डिग्री मानहानि मामले में उनके खिलाफ जारी समन की पुष्टि करने वाले सत्र न्यायालय के आदेश को चुनौती दी गई थी, उसको अब खारिज कर दिया गया है यहां पर गुजरात हाई कोर्ट की तरफ से। तो लगातार यहां पर Arvind kejriwal जो है वो उनके लिए मुसीबतें बढ़ती हुई। दरअसल delhi के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal और साथ ही साथ आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद संजय सिंह की ओर से प्रधानमंत्री narendra modi की डिग्री के मामले में गुजरात विश्वविद्यालय की ओर से जारी मानहानि के मामले में सेशन कोर्ट की तरफ से जारी आदेश, जिसमें मजिस्ट्रेट कोर्ट की ओर से जारी समन आदेश की पुष्टि की गई, उसको चुनौती दी गई थी। और चुनौती के मामले में गुजरात हाई कोर्ट का आज यानी 16 फरवरी को फैसला आना था और अब वो फैसला आ चुका है। जैसा कि हमने आपको बताया कि खारिज किया जा चुका है यहां पर Arvind kejriwal और संजय सिंह की याचिका को। तो लगातार कोर्ट से भी यहां पर झटका लगता हुआ Arvind kejriwal को, खुद को जितना मर्जी कट्टर ईमानदार कह दे, लेकिन कोर्ट से भी यहां पर जो है उनके लिए मुसीबतें बढ़ती जा रही है। दरअसल जस्टिस हसमुख टी सुधार की पीठ ने 2 फरवरी को दोनों पक्षों को सुनने के बाद याचिकाओं पर अपना आदेश सुरक्षित रख लिया था और अब 16 फरवरी को वो सुनाना था। दरअसल पिछले साल अहमदाबाद स्थित एक सेशन कोर्ट की तरफ से दोनों की ओर से दायर पुनरीक्षण आवेदनों को खारिज किए जाने के बाद 4 दिन बाद दोनों ने सितंबर में हाईकोर्ट में अपील दायर की थी। अपील में इस मुद्दे को भी उठाया गया कि शिकायत का बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार पर भयानक प्रभाव पड़ रहा है। उल्लेखनीय है कि कथित टिप्पणियां जो है वो Arvind kejriwal की तरफ से 1 अप्रैल 2023 को एक संवाददाता सम्मेलन यानी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान की गई थी और साथ ही साथ संजय सिंह ने भी कथित तौर पर 2 अप्रैल 2023 को आयोजित एक दूसरे संवाददाता सम्मेलन यानी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये सब बातें कही थी। इसके बाद गुजरात विश्वविद्यालय ने अहमदाबाद में एक मजिस्ट्रेट अदालत के समक्ष उनके खिलाफ आपराधिक मानहानि की शिकायत दायर की थी, आपराधिक मानहानि की शिकायत को दर्ज किया था। भारतीय दंड संहिता की धारा 500 के तहत गुजरात विश्वविद्यालय की तरफ से अपने रजिस्ट्रार डॉक्टर पीयूष एम पटेल के माध्यम से दायर आपराधिक शिकायत में केजरीवाल और संजय सिंह के कथित बयानों का हवाला दिया गया, जिसमें उन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में व्यंग्यात्मक और अपमानजनक बयान देने का आरोप लगाया गया था।
शिकायत में कहा गया है कि Twitter हैंडल पर प्रधानमंत्री narendra modi की डिग्री को लेकर यूनिवर्सिटी पर निशाना साधा जा रहा है। उन्हें अदालत में पेश होने के लिए समन जारी किया गया था। बहरहाल हाईकोर्ट के समक्ष अपनी अपील में delhi के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal ने यह तर्क दिया कि कथित अपमानजनक टिप्पणियां उनके द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई थी, जिसमें उन्होंने भारत के प्रधानमंत्री narendra modi की डिग्री के बारे में एक महत्वपूर्ण मुद्दा उठाया था और ऐसा करके उन्होंने अपने कर्तव्य का निर्वहन किया था। ये उनकी तरफ से कहना है, जबकि डिग्री पहले से सार्वजनिक है। और यह कहकर भारत के लोगों को जागृत किया कि महान राष्ट्र भारत, भारत के प्रधानमंत्री सहित संवैधानिक पद पर रहने के लिए शिक्षित और योग्य व्यक्तियों का हकदार है। ये उनकी तरफ से कहा गया, लेकिन झूठ था इसमें, इसलिए तो मानहानि का केस हुआ है। और कहा गया इसलिए उस बयान को जो है मानहानि के दायरे में नहीं रख सकते। वहीं उनकी अपील में यह भी तर्क दिया गया कि कथित बयानों के मात्र अवलोकन में आईपीसी की धारा 499 का कोई भी घटक आकर्षक नहीं होगा, जिससे उनके खिलाफ मुकदमा शुरू करने और जारी रखने की आवश्यकता होगी, क्योंकि उन्होंने लोगों को जागृत करने के लिए, देखिए कहा, क्या कहा गया था उनकी तरफ से कि लोगों को जागृत करने के लिए जो है राजनीतिक चर्चा के दौरान सरल, सहज और सीधे बयान दिए थे। झूठ फैला रहे थे Arvind kejriwal. किस तरीके से वो पूरी आम आदमी पार्टी मखौल उठाती है PM modi की डिग्री को लेकर के, वो सबने देखा है। और अब देखिए कोर्ट के अंदर जाते ही भाषा इनकी बदल जाती है कि नहीं देखिए हम तो सरल भाषा से जो है वो अपनी बात रख रहे थे, हम अपने कर्तव्यों का निर्वहन कर रहे थे। झूठ फैला करके कौन से कर्तव्यों का निर्वहन होता है? बहरहाल उनकी याचिका में यह भी तर्क दिया गया था कि अदालत ने समन आदेश पारित करने में भारी गलती की, क्योंकि वह यह ध्यान देने में विफल रही कि केवल पीड़ित व्यक्ति के पास ही मानहानि का मामला शुरू करने का अधिकार है। और वर्तमान मामले में गुजरात विश्वविद्यालय जो कि राज्य का एक साधन है, उसे पीड़ित व्यक्ति नहीं किया कहा जा सकता। ये देखिए Arvind kejriwal कह रहे हैं, जो अपने आप को पढ़ा लिखा बताते हैं सबसे ज्यादा मुख्यमंत्री, वो क्या कह रहे हैं कि नहीं ये तो एक संस्थान है, इन, इनको कैसे, ये कैसे मानहानि का केस कर सकते हैं, ये कोई पीड़ित व्यक्ति थोड़े ना है। आप लगातार गुजरात यूनिवर्सिटी को कटघरे में खड़े करेंगे, आप लगातार गुजरात यूनिवर्सिटी पर सवाल उठाएँगे, जो गुजरात यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर प्रधानमंत्री narendra modi की डिग्री है सार्वजनिक की गई है, उस पर आप सवाल उठाएँगे, बार-बार विश्वविद्यालय की प्रतिष्ठा पर सवाल उठाएँगे, तो क्या इससे विश्वविद्यालय का नाम खराब नहीं होगा? और आप कह रहे हैं कि नहीं वो क्यों मानहानि का केस कर रहे हैं? जब आप झूठ फैला सकते हैं तो वो मानहानि का केस भी नहीं कर सकते।
बहरहाल, पिछले महीने सुप्रीम कोर्ट ने Arvind kejriwal और संजय सिंह के खिलाफ आपराधिक मानहानि की कार्रवाई पर रोक लगा दी थी और वर्तमान चरण में मामले को गुजरात से बाहर स्थानांतरित करने की संजय सिंह की याचिका पर विचार करने से इंकार करते हुए जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस संदीप मेहता की पीठ ने अंतरिम राहत देने के सवाल को चार सप्ताह के भीतर गुजरात हाई कोर्ट पर विचार करने के लिए छोड़ दिया था। ऐसे समय तक ट्रायल कोर्ट के समक्ष मानहानि के मामले पर रोक लगा दी गई थी। बहरहाल, अभी यहां पर बड़ा अपडेट यही जिसमें झटका लगा है Arvind kejriwal को, ये मानहानि केस में जो गए थे वो याचिका लेकर के हाईकोर्ट हाईकोर्ट ने जो है उसको खारिज कर दिया। दरअसल अहमदाबाद स्थित गुजरात यूनिवर्सिटी ने ही इन दोनों नेताओं के खिलाफ मानहानि का केस दर्ज करवाया था। PM modi की डिग्री से जुड़े इस मामले में Arvind kejriwal और संजय सिंह पर यूनिवर्सिटी की छवि खराब करने का आरोप लगाया गया, जैसे हमने आपको पहले भी बताया, और कहा गया कि Arvind kejriwal और संजय सिंह को पता है कि प्रधानमंत्री की डिग्री पहले ही वेबसाइट पर अपलोड की जा चुकी है और इसके बावजूद दोनों नेता प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला करके कहते हैं कि डिग्री ना दिखाकर यूनिवर्सिटी सच छिपा रही है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आप सोचिए, जब सब कुछ सार्वजनिक है फिर भी delhi के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal, संजय सिंह प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं, आकर के इतना झूठ परोसते हैं सबके सामने और फिर कहते हैं कि नहीं ये मानहानि क्यों कर रहे हैं, ये कोई पीड़ित व्यक्ति थोड़े ना है। बहरहाल, Arvind kejriwal और मानहानि केस की अगर बात की जाए तो ये कोई नया रिश्ता नहीं है, बहुत पुराना रिश्ता है। आदत रही है Arvind kejriwal की, पहले बड़े-बड़े आरोप लगाते थे अन्ना आंदोलन के बाद जब नई पार्टी बनी सब पर आरोप लगा दिए, कहते थे मेरे पास इतनी लंबी लिस्ट है, और उसके बाद क्या हुआ, मानहानि केसों में कितनी बार Arvind kejriwal माफी मांग चुके हैं ये सब आप जानते हैं, और किस किस के सामने माफी मांग चुके हैं। कपिल सिब्बल से माफी मांग चुके हैं, शिरोमणि अकाली दल के नेता बिक्रम मजीठिया से माफी मांग चुके हैं, BJP के नेता और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से माफी मांग चुके हैं, अरुण जेटली से माफी मांग चुके हैं। तो आप देख सकते हैं इतिहास है Arvind kejriwal का, पहले आरोप लगा देते हैं झूठे और बाद में ताकि मानहानि ना झेलनी पड़े तो फिर आकर के माफी भी मांग लेते हैं। बहरहाल, अब आपका क्या कहना है इस पूरी रिपोर्ट पर, इस पूरी खबर पर, आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जो यहां पर गए थे गुजरात हाईकोर्ट की तरफ गए थे Arvind kejriwal, संजय सिंह, लेकिन वहां से भी झटका लगा है, याचिका को खारिज कर दिया गया। अब आपका इस पूरे मामले पर, पूरी खबर पर जो भी कहना हो, जो भी प्रतिक्रिया हो, आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहें HDV News के साथ। धन्यवाद।